नमस्क्रा दोस्तों, मेरा नाम है गौरव मलोत्रा and वेलकम तो देस्ट्रेजिक्शन आज इस वीडियो में मैं एक बहुती आसाम सा उपाए आपको देने जा रहा हूँ और इस उपाए की सबसे interesting चीज़ यह है कि एक छोटा सा उपाए ही आपके घर के सारे वास्तू दोशों को खतम कर सकता है आज मैं काफी frequently देखता हूँ वास्तू experts आते हैं घर तोडवाते हैं नहीं जी यह किचन यहां नहीं हो इसको तोड़ दो यह दर्वाजा तोड़ के यहां लगाओ यह फर्ष तोड़ दीजिए यहां पर यह लगवा दीजिए ऐसे कर लीजिए वैसे कर लीजिए बहुत ज़़ादा तोड़ा फाड़ होती है और बहुत ज़़ादा पैसे भी चार्ज किये जाते हैं इन सब के नाम पे तो मुझे इसलिए लगा कि मैं इस चीज़ के लिए वास्तू दोशों को खदम करने के लिए अपने दर्शकों को सबको एक इजी सा एक उपाए बताता हूँ ये बहुत ही इजी उपाए हमारे पुराने ग्रंतों में में इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ इस उपाए का नाम है स्वास्तिक स्वास्तिक एक हमेशा से ही एक शुबता का प्रतीक माना गया है मतलब ये घर में प्रोस्पैरिटी, शुबता, औस्पिशसनेस ये सब लेके आता है अब जब वास्तु दोश होते हैं तो घर में नेगटिविटी होती है जिसको हम नकारात्मक उर्जा भी बोलते हैं और जब हम स्वास्तिक ड्रॉ करते हैं घर में में डूर पे तो उससे घर में पॉजटिव उर्जा आती है यानि कि सकारात्मक उर्जा का प्रवेश होता है घर में स्वास्तिक को ना सरफ हमारे कल्चर में बल्कि पूरी दुनिया में अलग-अलग कल्चर में इसको एक गुडलक का एक शुबदा का प्रतीक इसको माना गया तो जब स्वास्तिक हम अपने घर के में डूर पे या अलग-अलग जगाओं पे ड्रॉ करते हैं मैं आपको बताऊंगा कहा का ड्रॉ करते हैं तो इससे भी घर में सकारात्मक एनरजी का प्रभाव बढ़ता है अब मैं आपको बताता हूं कि यह ड्रॉ कैसे करना है और कहा करना है स्वास्तिक को आपको हर थर्स्टे को अपने घर के में दर्वाजे पर जैसे नॉर्मली लोगों के दो दर्वाजे होते हैं एक लकडी वाला होता है और एक जाली वाला दर्वाजा होता है तो जो में लकडी वाला दर्वाजा है आप उसके उपर भी ड्रॉ कर सकते हैं या फिर दर्वाजे के दोनों साइड पे दो स्वास्तिक भी ड्रॉ कर सकते हैं स्वस्तिक जो होता है वो या तो आप हल्दी से ड्रॉ कर सकते हैं हल्दी के अंदर तोड़ा गंगा जल मिलाकर उसका पेस्ट बनाकर या तो आप हल्दी से ड्रॉ कर सकते हैं या फिर आप संदूर से ड्रॉ कर सकते हैं उसको अब इसकी भी एक dimension हमारे पुराने गरंथों में mention की गई है स्वस्तिक जो होता है इसके लंबाई और चड़ाई exactly 17 cm यानि कि 17 cm होनी चाहिए अब स्वस्तिक को draw करने का भी एक तरीका होता है उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है उस वीडियो का link मैं नीचे description में दे रहा हूँ तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए ताकि आपको ये पता चल ले है कि स्वस्तिक draw कैसे करना होता है उसका एक तरीका होता है एक खास तरीका होता है तो स्वस्तिक को आपको हर धर्स्टे को draw करना चाहिए और draw करते टाइम एक गनेश्ची का मंत्र होता है बीज मंत्र ओम, गम, गण, पते, नमह, इस मंत्र को आपको लगातार बोलते रहना चाहिए जबते रहना चाहिए जब आप इस स्वस्तिक को draw कर रहे हैं इसके लावा जब आप स्वस्तिक पूरा ड्रॉ कर लें, उसके बाद स्वस्तिक को एक बार धूप या अगरबती से उसकी पूझा करके और फिर आपको एक स्वस्ति वचन या जिसको हम स्वस्तिक मंत्र भी कहते हैं, वो आपको पढ़ना है, वो मंत्र आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है इस मंतर को आपको धूप अगरवती करते हो इस मंतर को जपना चाहिए और अब भगवान से प्रातना करनी चाहिए उसके बाद कि इस घर में जितने भी वास्तु दोश हैं वो सब खतम हो जाएं और इस घर में रहने वाले सभी लोग बहुती सुक शांती से रहे इसके लाबा एक और चीज एंख चीज़ है कि आपके घर में जिस जिस जगह पर वास्तु दोश है जैसे मान लेजी आपका ड्राइंग रूम सही जगह पे रुटी नहीं बना हुआ है य़ा आपके किछन में कोई वास्तु दोश है या आपके बेडरों में कोई वास्तु draw कर सकते हैं इससे आपके पूरे घर में काफी positive energy flow करेगी सारे वास्तु दोश खतम हो जाएंगे आपके और भी इसके बहुत सारे फायदे आपको मिलेंगे और यह बहुत ही instant फायदे देने वाला है मेरे साथ से आप इसको जरूर यूज़ करिए और मुझे जरूर कॉमेंट करके बताइए कि आपको किस तरीके के effects मिले और अगर आपको यह post अच्छी लगी है तो आप जरूर इस post को share करिए दूसरों के साथ क्योंकि यह सब के बहुत काम आएगी यह post क्योंकि आज वास्तू के नाम पर जो इतने पैसे लोगों से लूटे जा रहे हैं इतना जो तोड़ फुड की जा रही है उन सबका answer यह वाला वीडियो है तो बहुत ही आसान तरीके से आप अपने घर के सारे वास्तू दोशों को खतम कर सकते हैं और आप इसके benefits enjoy कर सकते हैं तो आप मेरे चैनल को subscribe कीजिए ऐसे ही latest videos के लिए आज के लिए इतना ही Thank you, Bye Bye